बीजेपी ने इस वार नारा दिया है कि अब की वार 400 पार और फिर से मोधी सरकार और ये नारा महज चुनावी नारा बन करना रह जाए इसके लिए बीजेपी ने धरातल पर एक एक सीट पर फूख फूख कर कदम रखने का निर्ने लिया है और ये निर्ने भी ऐसा कि पूरी दिल्ली के जो आला नेतरत जो बीजेपी का जो आला नेतरत है यानि कि बीजेपी का वो एक एक सीट पर जो सर्वे रिपोर्ट आई है जो फीडवेक आया है उस पर काम कर रहा है कल इसी निर्ने के तहत कल बीजेपी का महामंधन हुआ दिल्ली में और महामंधन भी कोई ऐस भूपनुपन दे साथ ग्रहय मंत्री और शुरुपन दूपन बेंगे इस जो करीब करीब उस पूरे निचोड की रिपोर्ट लेकर कल प्रधान मंत्री के आवास पर ये तीनों लोग बैठे और इन तीनों ने एक एक सीट पर जो राज्यों की रिपोर्ट आई थी जो उनका फीडवेक आया था उन पर मंतन किया और फिर करीब साड़े दस वजे तीनों बीजेपी मु देता थे उनको उनके साथ बैठे जिसमें सबसे पहले उत्ता प्रदेश के नेताओं को बलाए गया जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदितरनात प्रदेश संगठन मंत्री धरंपाल प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी मौजू थे प्रदेश प्रवारी चुना दावा किया है कि करीब तीस से चालीस सीटों पर जो फीडवेक यूपी की तरफ से लिया गया और माना यह जा रहा है कि करीब उसमें आठ से दस जो मौझूद असांसद हैं उनका टिकेट कर सकता है पूरे असी सीटों असी लोकसवा सीटों की बात करेंगे तो पंद्रे से हैं जहां पर जो मौझूद असांसद है जिनका फीडवेक जिनका जो सर्वे रिपोर्ट है वो अच्छी नहीं आई तो इनका बोपाल इनका टिकेट कर सकता है बोपाल से प्रग्या ठाकुर का टिकेट करके किसी नए उम्मीदवार पर बीजेपी दाव लगा सकती है वहीं पर लग सकता है अला कि एक गुट चाता है कि उनको वहां से मौका दिया जाए इसी तरह से जबलपुर्वें जो मौझूदा सांसद हैं प्रदेश अद्यक्ष रहे हैं राकेश सिंग उनको वहां पर मौका मिल सकता है लेकिन पूरी तरह से सहमती नहीं पाई है क्योंकि जो सके हैं तो उनकी जो सीट खाली है तो वहां पर नए चेरों को मौका दिया जा सकता है इस तरह कि सहमती बंती ने जराई है उत्राखण में भी पांच जो लोग समाएं जिसमें से तीन पर सहमती बन रही है कि तीन पर जो मौझूदा सांसद है वह आ सकते हैं वहीं पर एक द धरमपुरी और संजवंडी इन तीनों को एकवार फिर से मौका दिया जा सकता और जो समीकरण हैं वहां के उन समीकरणों को ध्यान में रखते हुए बीजेपी कुछ नए चेरों को मौका दे सकती है कुछ नए लोग वहां पर पार्टी जोइन कर सकते हैं जहां पर उनको लोग सबा जो मौझूदा सांसद हैं उनका उनके टिकेट काटने की सिफारिश की गई है वहां पर नए नाम देने की बात की गई है जो वीरेंद्र सर्जदेवा हैं या महामंतरिया हर्ष मलोतरा उनका एक सीट पर नाम चल रहा है नई दिल्ली में सतीश उपाद्या का ना करेगी कि यही फीड़े के कपिल मिष्रा का नाम भी इसमें आया है तो केंद्रिया सम्सामति ने अभी फैसला रिजर्व रखा आज या कल में या वहिश्य में आने वाले समय में इन पर प्यासला हो सकता है और ऐसे वाखी के राज्जों पर भी चर्चा हुई है जहां पर यह चीजे हैं जिसमें हर्यादर की बाथ सामने आई हर्यादर चुनाब में किया था लेकिन अभी जब सरकार राज्य सरकार बनी तो उसमें जेजेपी एक एहम गठवंदन जो उनका सहयोगी दल है वो सामने आया तो उनका भी दावा है कि वो एक से दो लोगसवा सीटों पर वो भी गठवंदन के नाते सीट मांग रहे हैं लेकिन बीजेपी के जो स सब्सक्राइब लेकिन इसका भी फैसला केंद्री नित्रत को करना है तो जब हरियाना चनाप संती के बैटक होगी तब फैसला होगा कि बीजेपी अपने दंपरी सारी लोगसवा सीटों में जाएगी या जेजेपी को देगी या जेजीपी के साथ गठवंदन लोगसवा च चलता रहेगा क्योंकि टार्गेट साफ है वो रिकॉर्ड चार सो पार्क आए क्योंकि बीजेपी दो यार चोदे से लेकर 2019 का भी चनाप देखें तो हरवार सीटों का आकड़ा लगाता भड़ता जारो और इस वार वीजेपी ने खुद प्रहान मंत्री निर्यंद मोदी न चार सो पार के आंकड़े को पूरा करने के लिए